हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दोस्तों घटना चक्र की इस किताब के नौवें चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है लोकतंत्र या प्रजातंत्र, डेमोक्रेसी। दोस्तों राजनीति विज्ञान का यह बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है दोस्तों। इस चैप्टर से कैसे सवाल बनते हैं, इस चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ पढ़ना है, वह सब कुछ इस किताब में बहुत ही व्यवस्थित रूप से दिया गया है दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और इसको पढ़ते हैं। इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारा चैनल यूट्यूब के उन बेस्ट चैनलों में से एक है जो केवल सोशल साइंस यानी कि सामाजिक विज्ञान सब्जेक्ट की तैयारी कराता है दोस्तों। इसमें पहला क्वेश्चन है दोस्तों, जनतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भागीदार होता है। यह परिभाषा किसने दी थी? ऑप्शन है A James Bryce, B A L Lowell, C John Seeley और डी ए बी डायसी। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C John Seeley. चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। देखिए दोस्तों, जनतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भागीदार होता है। यह परिभाषा जॉन सीले ने दी थी। इसमें अगला पॉइंट है दोस्तों, अरस्तु के अनुसार लोकतंत्र शासन का विकृत रूप है। आमंड एवं बर्बा प्रजातंत्र संस्कृति से संबंधित सुसुप्त श्वास सिद्धांत प्रतिपादित किया। और इसमें अंतिम पॉइंट है दोस्तों, रॉबर्ट मिशेल्स गुटतंत्र का लौह नियम दिया। तो इसको भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो, विकास का नवशास्त्रीय सिद्धांत आवश्यक हो गया। ऑप्शन है ए उन्नीसवीं शताब्दी में तकनीकी और शास्त्रीय खोजों के कारण, बी यूरोप में कामगारों की स्थिति में तेजी से गिरावट के कारण, सी मार्क्स की शिक्षाओं से क्रांति के भय के कारण और डी उपर्युक्त सभी के कारण। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी के कारण विकास का नवशास्त्रीय सिद्धांत आवश्यक हो गया है। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन, यह वक्तव्य किसने दिया कि जनमत की निरंतर प्रक्रिया ही लोकतंत्र की गतिशीलता है? ऑप्शन है A David Hume, B J Bryce, C R M MacIver और डी सी एच कूले।
तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, R M MacIver. MacIver ने कहा है कि जनमत की निरंतर प्रक्रिया ही लोकतंत्र की गतिशीलता है। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच, एम एन राय द्वारा विकसित विचार को जाना जाता है। एम एन राय द्वारा विकसित विचार को किस नाम से जाना जाता है? तो वह है दोस्तों उग्र मानवतावाद, option number A. Question number पाँच, एम एन राय द्वारा संगठित लोकतंत्र में अंतिम शक्ति निहित होती है। किसमें निहित होती है दोस्तों? तो लोगों में, option number B. Question number छः, निम्नलिखित में से किसने लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता के रूप में वर्णित किया है? निम्नलिखित में से किसने लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता के रूप में वर्णित किया है? ऑप्शन है A Rousseau, B Dunning, C de Tocqueville और डी जेम्स मेडिसन। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C de Tocqueville. De Tocqueville ने दोस्तों लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता के रूप में वर्णित किया है। क्वेश्चन नंबर सात, रूसो के लोकतंत्र में उदार सिद्धांत के संबंध में निम्न में से कौन सा एक गलत है? ऑप्शन है ए सामान्य कल्याण, बी प्राकृतिक समानता, सी राज्य के आधार के रूप में सहमति, सी व्यक्तिगत संबंधों के निर्धारण में व्यक्ति के अहस्तांतरणीय अधिकार। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी प्राकृतिक समानता। रूसो के लोकतंत्र के उदार सिद्धांत में दोस्तों प्राकृतिक समानता नहीं है। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रजातांत्रिक संस्कृत के सुसुप्त श्वास सिद्धांत का आशय है। क्या आशय है? निम्न सहभागिता सरकार के लिए बृहद संतोषप्रद है, option number A. Question number नौ, कथन ए, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण द्वारा उस निर्धनता को कम करने की संभावना कम है जो उपक्षेत्रों या मोहल्लों के बीच विषमताओं से उत्पन्न होती। और कारण आर है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के परिणाम स्वरूप निम्न स्तरों पर सशक्त इकाइयों का अभिजनों द्वारा प्रग्रहण हो सकता है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ए असत्य है परंतु आर सही है।
क्वेश्चन नंबर दस, लोकतंत्र शासन का विकृत स्वरूप है, किसका कथन है? तो यह कथन है दोस्तों अरस्तु का, ऑप्शन नंबर सी। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। अरस्तु ने लोकतंत्र को शासन का विकृत स्वरूप कहा है। बहुत से व्यक्तियों के शासन का सामान्य रूप मध्य वर्ग तंत्र है तथा उसका विकृत स्वरूप लोकतंत्र डेमोक्रेसी है। वास्तव में लोकतंत्र शब्द का प्रयोग अरस्तु ने भीड़ तंत्र के अर्थ में किया है, जिसे वह बहुसंख्यक मूर्खों, अज्ञानियों तथा स्वार्थी व्यक्तियों का शासन कहता है, जिनका अत्याचार राजतंत्र या कुलीन तंत्र से अधिक होता है। तो यह विचार है अरस्तु का लोकतंत्र के ऊपर, इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पॉलिटी यानी कि संवैधानिक जनतंत्र कहीं अधिक अस्थायी व्यवस्था है जिसमें क्रांति की संभावना कम रहती है, यह कथन दिया है। किसने दिया है? अरस्तु ने, option number B. Question number बारह, निम्न में से कौन सा चिंतक लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत से नहीं जुड़ा है? ऑप्शन है A Locke, B Hobbes, C Karl Marx और डी जे एस मिल। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B Hobbes. Hobbes दोस्तों लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत से नहीं जुड़ा है, जबकि लॉक, कार्ल मार्क्स और जे एस मिल लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत से जुड़े हैं। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। हॉब्स स्वतंत्रता और सुरक्षा की बहस में व्यक्ति की सुरक्षा को अधिक महत्व देता है। वह किसी विशिष्ट शासन प्रणाली का विरोध और समर्थन नहीं करता। उसका प्रमुख लक्ष्य शक्तिशाली राज्य की स्थापना करना है, जिसमें कि व्यक्ति में निहित दुर्गुणों को नियंत्रित किया जा सके। लॉक, कार्ल मार्क्स और जे एस मिल लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत से जुड़े हैं। लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है। इन्होंने प्राकृतिक अधिकारों को स्वीकार कर लोगों को राज्य का विरोध करने का अधिकार दिया है। मार्क्स इस सिद्धांत से आलोचनात्मक रूप से संबद्ध है, जबकि मिल ने कुछ संशोधनों के साथ इस सिद्धांत को स्वीकार किया है। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर तेरह, किसने मिल को एक विरक्त प्रजातांत्रिक कहा है? तो वह है दोस्तों C L Weber, option number B. C L Weber ने दोस्तों मिल को एक विरक्त प्रजातांत्रिक कहा है। इसके अलावा दोस्तों इसी तरह का एक कथन पूछता है कि मिल खोखली स्वतंत्रता का वाहक है, यह किसने कहा है? तो यह कहा है दोस्तों बार्कर ने। तो इन दोनों को याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चौदह, बीसवीं शताब्दी के सातवें दशक के पूर्वार्ध में किसने प्रजातंत्र के लिए नागरिक नामक आंदोलन चलाया? तो वह थे दोस्तों Jayaprakash Narayan, option number C. चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। जयप्रकाश नारायण ने a picture of Sarvodaya social order में लिखा है कि बहुसंख्यक दल शक्ति अपने हाथ में केंद्रित कर लोकतांत्रिक शासन के स्थान पर स्वेच्छाचारी शासन की स्थापना करते, अतः वे दल विहीन लोकतांत्रिक शासन की स्थापना करते हैं। बीसवीं शताब्दी में सत्तर के दशक में उनके आंदोलन का उद्देश्य जनसाधारण की प्राथमिक आवश्यकताओं की पूर्ति को सुनिश्चित करना था। इसी आधार पर उन्होंने समग्र क्रांति का नारा दिया था। तो इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन यह मानता है कि आधुनिक उदारवादी प्रजातांत्रिक राज्य एक औद्योगिक राज्य बन गया है? तो वह है दोस्तों Galbraith, option number A. Question number सोलह, अपने संविधान के वर्गीकरण में अरस्तु ने प्रदर्शित किया है कि बहुतंत्र यानी कि पार्टी का विकृत रूप है, क्या है? तो वह है loktantra, option number C. Question number सत्रह, निम्न में से कौन एक प्रजातंत्र के बहुलवादी सिद्धांत का समर्थक है? तो वह है दोस्तों David B Truman, option number B. Question number अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है?
तो वह है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जैसा कि आप देख रहे हैं। कौन सही सुमेलित है, चलिए उसको देखते हैं। ए, लोकतंत्र का बहुलवादी दृष्टिकोण, यह जुड़ा है दोस्तों रॉबर्ट डहल के साथ। बी, लोकतंत्र का अभिजनवादी दृष्टिकोण, यह जुड़ा है गायटानो मोस्का के साथ। और डी, लोकतंत्र का नव दक्षिणपंथी दृष्टिकोण, यह जुड़ा है डेविड मार्कंड के साथ। तो इसको याद रखिएगा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। हेगल ने लोकतंत्र का नहीं अपितु राज्य का कारपोरेट सिद्धांत दिया है, इसको याद रखिएगा। बाद में फांसीवादियों ने निगम राज्य की अवधारणा को लागू कर संपूर्ण उत्पादन को राज्य के अधीन कर दिया, तो इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से किस विचारक ने प्रत्यक्ष प्रजातंत्र के स्थान पर प्रतिनिध्यात्मक प्रजातंत्र का समर्थन किया? तो वह थे दोस्तों J Madison, option number D. Question number 20, लोक कल्याणकारी सिद्धांत आधारित है, किस पर आधारित है? तो लोक option option number B. Question number 21, लोकतंत्र का वास्तविक अर्थ है क्या है? केवल शासन का स्वरूप नहीं अपितु जीवन का माध्यम है, option number D. Question number 22, लोकतंत्र ऐसी शासन पद्धति है जिसमें अंतिम सत्ता इनके हाथ में होती है। किनके हाथ में होती है? जनता के, ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। लोकतंत्र दो शब्दों लोक प्लस तंत्र से मिलकर बना है, जिसमें लोक का अर्थ है जनता तथा तंत्र का अर्थ है शासन, अर्थात जनता का शासन। अमेरिकी राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन की परिभाषा अत्यंत प्रसिद्ध है। जनतंत्र जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है। उपर्युक्त विवरणों से स्पष्ट है कि लोकतंत्र में जनता प्रत्यक्ष रूप से शासन करती है और जनता ही अंतिम रूप से उत्तरदायी होती है। वर्तमान में स्विट्जरलैंड इसका सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 23, स्वस्थ लोकतंत्र के निर्माण में बाधा है। क्या बाधा है? निरक्षरता एवं दूषित शिक्षा प्रणाली, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर 24, प्रजातंत्र का प्रकार जिसे भारत ने स्वीकार किया है, तो वह है दोस्तों लोकतांत्रिक गणतंत्र, ऑप्शन नंबर डी। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। भारत ने प्रजातंत्र का लोकतांत्रिक गणतंत्र स्वीकार किया है। लोकतंत्र, लोक अर्थात जनता और तंत्र अर्थात शासन अथवा राज्य, अर्थात लोकतंत्र का अर्थ हुआ जनता का शासन। इसका अंग्रेजी पर्याय डेमोक्रेसी यूनानी भाषा के डेमोस तथा केटिया शब्दों के योग से बना है और इसका भी यही अर्थ है बहुतों की शक्ति अर्थात जनता का राज्य। वहीं गणतंत्र का शाब्दिक अर्थ है ऐसा राष्ट्र जिसकी सत्ता जनसाधारण में समाहित हो। क्वेश्चन नंबर 25, प्रत्यायुक्त विधान व्यवस्था से किसकी शक्ति में सर्वाधिक वृद्धि हुई है? ऑप्शन है ए विधायिका, बी विधायी समितियां, सी जन पदाधिकारी वर्ग और डी मंत्रिपरिषद। इसका उत्तर तो इसमें दिया नहीं है, चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। देखिए, प्रत्यायोजित विधान का अर्थ है विधानमंडल द्वारा कार्यपालिका को प्रत्यायोजित नियम बनाने की शक्ति का प्रयोग। इसे प्रत्यायुक्त विधायन, अधीनस्थ विधायन या सहायक विधान के नाम से जाना जाता है। वस्तुतः संसद अपनी कानून निर्माण की सत्ता प्रशासनिक विभागाधिकारियों को प्रदत्त कर देती है और इस शक्ति के आधार पर इन अधिकारियों द्वारा जिन नियमों का निर्माण किया जाता है उसे ही प्रदत्त विधायन कहते हैं। तो इसको याद रखिएगा। चूँकि प्रश्न में दिया गया विकल्प जन पदाधिकारी वर्ग में निर्वाचित तथा नियुक्त दोनों पदाधिकारी शामिल होते हैं, इसलिए यह उपयुक्त उत्तर नहीं होगा। प्रदत्त विधायन केवल प्रशासनिक विभागाधिकारियों से संबंधित है, अतः प्रदत्त विधायन से इनकी शक्तियों में सर्वाधिक वृद्धि होगी। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 26, लोकतंत्र के बारे में निम्नलिखित कथन किस विचारक का है? इस बात से कोई इनकार नहीं करता कि वर्तमान प्रतिनिधि सभाओं में अनेक त्रुटियां हैं, पर यदि मोटर गाड़ी खराब हो जाए तो उसकी जगह बैलगाड़ी का इस्तेमाल करने लगना मूर्खता होगी, चाहे इसकी कल्पना कितनी मधुर क्यों ना लगे। तो यह कथन है दोस्तों सी डी बर्न्स का, ऑप्शन नंबर ए।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, लोकतंत्र में गुटतंत्र के लौह नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो वह था दोस्तों Robert Michels, option number A. Question number अट्ठाईस, निम्न में से कौन सा एक चिंतक विशिष्ट वर्गवादी सिद्धांत से जुड़ा है? ऑप्शन है A Vilfredo Pareto, B Mosca, C Robert Michels और डी सभी तीन। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सभी तीन। ये सभी तीनों दोस्तों विशिष्ट वर्गवादी सिद्धांत से जुड़े हैं, इनको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर उनतीस, पैरेटो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन है ए, वह हड़ताल के अधिकार को न्यायोचित ठहराता है। बी, उसने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को सत्य की खोज के लिए उपयुक्त माना है। सी, उसने साम्राज्यवाद की प्रशंसा की। डी, उसने अभिजन वर्ग के संचरण की बात की। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, उसने साम्राज्यवाद की प्रशंसा की। पैरेटो के संबंध में यह कथन सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीस, निम्न में से कौन लोकतंत्र को स्वीकृत पागलपन कहता है? तो वह है दोस्तों Talleyrand, option number C. Question number इकतीस, निम्न में से किसने लोकतंत्र को एक जीवन शैली के रूप में परिभाषित किया है? तो वह है दोस्तों T V Smith, option number D. Question number बत्तीस, प्रतिनिधित्व का कौन सा सिद्धांत प्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिष्ठा देता है? तो वह है दोस्तों क्रांतिकारी सिद्धांत, option number D. Question number तैंतीस, किसने कहा था सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार वास्तव में सार्वभौमिक नहीं है? तो वह है दोस्तों Gilchrist, option number A. Question number चौंतीस, सभी मनुष्यों को कुछ समय के लिए और कुछ मनुष्यों को सदैव के लिए मूर्ख बनाया जा सकता है, लेकिन सभी मनुष्यों को सदैव के लिए बनाया जा सकता। यह किसने कहा था? तो यह कहा था दोस्तों अब्राहम लिंकन ने, ऑप्शन नंबर बी।
इसकी व्याख्या के अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में दोस्तों तीन परिभाषा दिया है, इसको जानना जरूरी है। चलिए देखते हैं। सीले, सीले के अनुसार दोस्तों लोकतंत्र वह शासन है जिसमें हर व्यक्ति भाग लेता है। अब्राहम लिंकन, लोकतंत्र जनता के लिए जनता द्वारा जनता का शासन है। डायसी, लोकतंत्र सरकार का ऐसा रूप है जिसमें जनता का एक बड़ा भाग शासन करता है। तो इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, लोकतंत्र जनता का जनता के लिए जनता द्वारा शासन है। लोकतंत्र की यह परिभाषा किस विद्वान की है? तो यह है दोस्तों अब्राहम लिंकन की, option number A. Question number छत्तीस, मतों को गिना नहीं तौला जाना चाहिए, यह कथन किसका है? तो यह कथन है दोस्तों जे एस मिल का, option number C. Question number सैंतीस, किसने कहा प्रजातंत्र ऐसा शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति की हिस्सेदारी होती है? किसने कहा प्रजातंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति की हिस्सेदारी होती है? तो वह है दोस्तों सीले, option number C. Question number अड़तीस, किसने कहा लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भागीदार होता है? तो वही कथन है दोस्तों, दूसरे तरीके से पूछा है, तो इसका सही उत्तर है सीले, option number B. Question number उनतालीस, यदि अतिसमानता से प्रजातंत्र भ्रष्ट होता है तो साथ ही अतिसमानता की भावना से भी वह नष्ट हो जाएगा, यह कथन किसका है? तो यह कथन है दोस्तों अरस्तु का, ऑप्शन नंबर बी। अरस्तु ने कहा है कि अतिसमानता से प्रजातंत्र भ्रष्ट होता है तो साथ ही अतिसमानता की भावना से भी वह नष्ट हो जाएगा। सुरक्षात्मक लोकतंत्र रॉबर्ट ए डहल का है, पीपुल्स लोकतंत्र लेनिन का है, बहुल लोकतंत्र अरस्तु और शास्त्रीय लोकतंत्र जॉन लॉक का है। तो इसको भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत मॉन्टेस्क्यू ने प्रतिपादित किया? तो वह है दोस्तों शक्ति पृथक्करण, ऑप्शन नंबर बी। शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत दोस्तों मॉन्टेस्क्यू ने प्रतिपादित किया है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। मॉन्टेस्क्यू ने अपनी पुस्तक द स्पिरिट ऑफ लॉज में सरकार के तीनों अंगों में शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत प्रतिपादित किया। इसके अभाव में नागरिकों की स्वतंत्रता पूर्ण रूप से नष्ट हो जाएगी और निरंकुश शासन की स्थापना होगी, जो कि मानव विकास के लिए घातक होगी। तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बयालीस, प्रजातंत्र वह शासन पद्धति है जिसमें अंतिम शक्ति निवास करती है। प्रजातंत्र वह शासन पद्धति है जिसमें अंतिम शक्ति निवास करती है। किसमें निवास करती है प्रजातंत्र में? तो जनता में, Option number A. Question number तैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है? तो वह है दोस्तों न्यायपालिका जवाबदेह होती है विधायिका के प्रति। यह लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है। जबकि न्यायपालिका स्वतंत्र होती है, प्रेस स्वतंत्र होता है, सार्वजनिक राय प्रकट करने की स्वतंत्रता होती है लोकतंत्र में, तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, राजनीतिक समानता की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है किसमें है? लोकतंत्र में, Option number A. Question number पैंतालीस, राजनीतिक प्रतिनिधित्व सुनिश्चित किया जाता है किसके द्वारा? राजनीतिक दल, विधानपालिका और संविधान द्वारा, Option number C. Question number छियालीस, उदार लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण है कि क्या है? कि यह सभी व्यक्तियों के मतों को समान मानता है। उदार लोकतंत्र सभी व्यक्तियों के मतों को समान मानता है, Option number B. Question number सैंतालीस, भाषण की स्वतंत्रता किस शासन के लिए आवश्यक है? तो वह है दोस्तों लोकतंत्र, ऑप्शन नंबर ए।
क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में से कौन सी दल पद्धति लोकतंत्र के स्थायित्व के लिए सबसे उपयुक्त है? तो वह है दोस्तों द्विदलीय, ऑप्शन नंबर डी। जिस देश में केवल दो ही पार्टियां होती हैं वह लोकतंत्र के लिए सबसे अच्छा है, तो इसको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर उनचास, निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण नहीं है? ऑप्शन है ए लोकमत, बी जनमत संग्रह, सी आरंभन और डी आनुपातिक प्रतिनिधित्व। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आनुपातिक प्रतिनिधित्व। आनुपातिक प्रतिनिधित्व दोस्तों प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का लक्षण नहीं है, लोकतंत्र का लक्षण है, जबकि लोकमत, जनमत संग्रह और आरंभन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का लक्षण है। क्वेश्चन नंबर पचास, निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का साधन नहीं है? ऑप्शन है ए जनमत संग्रह, बी उपक्रम, सी दबाव समूह, डी लैंड सजी मिंडे। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी दबाव समूह।